अस्सलाम वालेकुम, welcome back my YouTube channel. उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। आज मैं आपके साथ एक ज़बरदस्त सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं आपको बताऊँ कि विंग्स किस तरह बेक की जाती हैं। विंग्स को आज हम दो मेथड से बनाएंगे। कुछ विंग्स को हम लोग बेक करेंगे और कुछ विंग्स को हम लोग फ्राई करेंगे। चलें देखते हैं इसका क्या मेथड है। इस रेसिपी के लिए हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। सबसे पहले मैंने ले लिया है 1 टीस्पून गरम मसाला, 1 टेबलस्पून मैंने तंदूरी मसाला ले लिया है और 1 टेबलस्पून मैंने tikka masala लिया है और 1 टेबलस्पून मैंने sukha dhaniya ले लिया है। इसके अलावा हमें चाहिए 2 टेबलस्पून लेमन का रस और 2 से 3 टेबलस्पून मैंने sirka ले लिया है और 1 कप हमें दही चाहिए। इन तमाम मसालों को हम विंग्स पे लगाएंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तमाम मसाले को अच्छी तरह हम विंग्स में लगा देंगे। और मैंने विंग्स जो लिए हैं KNS की, आप किसी भी ब्रांड की विंग्स ले सकते हैं। ये मेरे पास हैं 2 kg wings हैं। तमाम मसाला जो विंग्स पे अच्छी तरीके से लग चुका है। मेक श्योर कि तमाम मसाले को हमने अच्छी तरह इसको विंग्स में लगाना है। इसके अलावा विंग्स को मसाला लगाने से पहले इस पर हर पीस में कटिंग करनी है। इसको हर पीस में कट्स लगाने हैं ताकि मसाला अच्छी तरीके से हर विंग्स में जज्ब हो जाए। फिर हम लोग इस विंग्स हम लोग इसको मैक्सिमम 2 our के लिए फ्रिज में रख देंगे। आफ्टर 2 our के बाद हम इसको बेक करेंगे और मैं आपको बताऊंगी इसको बेक किस तरह करेंगे और फिर हम लोग इसको फ्राई करेंगे। 2 घंटे हो चुके हैं विंग्स को मैरिनेट किए हुए। तो एक डिश ले लेनी है, इसमें हल्के से ऑयल से हमने ग्रीस करना है इसको, डिश को। विंग्स को हम इसमें रखेंगे। इसकी सेटिंग हो गई है डिश में। अब हम इसको बेक करेंगे मैक्सिमम 180 डिग्री पर 30 मिनट के लिए।
हमारी विंग्स फ्राई हो चुकी हैं। अब मैं इनको डिश आउट करती हूँ। हमारी जो विंग्स में हमने बेक की थी वो भी रेडी हो चुकी हैं। देख ही सकते हैं आप कितनी ज़बरदस्त सी डिलीशियस रेडी हुई हैं। आप देख सकते हैं हमारी विंग्स रेडी हो चुकी हैं ज़बरदस्त सी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आएगी। Thank you so much.